नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Aditya, स्वागत करता हूं आपका डिफेंस गैलरी में। इजराइल एक लौता यहूदी देश, एक ऐसा देश जिसके बनने की मांग विश्व युद्ध दो के बाद से शुरू हुई। हिटलर, जिसने लाखों यहूदियों को गैस चैम्बर में डाल डाल के मार दिया था। विश्व युद्ध दो खत्म होते होते पूरी दुनिया के नब्बे लाख यहूदियों में से साठ लाख यहूदी अपनी जान गंवा चुके थे। दुनिया भर में इतना अत्याचार देखने के बाद मई उन्नीस सौ अड़तालीस में यहूदियों का एक देश बना इजराइल। क्षेत्रफल सिर्फ इतना कि पाकिस्तान जैसे देश में छत्तीस इजराइल समा सकते हैं और दो हज़ार उन्नीस के हिसाब से जनसंख्या सिर्फ नब्बे लाख की। लेकिन ये जितना क्षेत्रफल और इसकी जनसंख्या के हिसाब से छोटा दिखता है, उतना ही ज़्यादा ताकतवर इसकी देश की सेना, इसकी देश की इंटेलिजेंस और इसकी देश की टेक्नोलॉजी है। इन्हीं चीज़ों की वजह से आज दुनिया भर में इजराइल के बारे में एक चीज़ फेमस है, अगर आप इजराइल के दुश्मन हैं तो आपका अंत नज़दीक आ गया है। और इजराइल ने हर मौके पर इस बात को साबित किया है और इसका सबसे बड़ा उदाहरण है इजराइल द्वारा लड़ा गया सिक्स डे वॉर, जिसे अरब इजराइल युद्ध भी कहा जाता है। इस युद्ध में इजराइल ने सिर्फ छः दिनों में चार देशों को हराया था। वो देश थे जॉर्डन, इजिप्ट, इराक, सीरिया, और इन सभी देशों को लेबनान का भी सपोर्ट मिला था। जब इजराइल आज़ाद हुआ था तो इसका साइज़ आप देख सकते हैं। इसके दुश्मनों ने इस पर हर बार हमला किया इसे ख़त्म करने के लिए, लेकिन इसने हर बार उन्हें हराया और साथ ही में उनकी ज़मीनों पर भी कब्जा कर लिया और आज इसका साइज़ ये है। इसने इसके देश के कोने कोने को किसी भी मिसाइल से होने वाले हमले से सुरक्षित कर रखा है और इसका हाल ही का एग्जाम्पल हमारे सामने है, जब हमास के आतंकवादियों द्वारा इसके ऊपर पंद्रह सौ से भी ज़्यादा रॉकेट फायर करे जा चुके हैं, फिर भी अभी तक इसके देश के सिर्फ आठ से नौ लोगों की ही जान गई है। इजराइल में आपको रोडों के किनारे हर कुछ दूरी पर बंकर मिलेंगे। जैसे ही किसी शहर में मिसाइल से हमला होता है, सायरन बज उठते हैं और लोग तुरंत उन बंकरों की तरफ भागते हैं। मैं आपको ये नक्शा दिखा रहा हूँ, इसके अंदर आप इजराइल को देख सकते हैं और इजराइल के आसपास के जितने भी देश हैं सभी इजराइल के दुश्मन हैं। आपके मन में भी ये सवाल आ रहा होगा, अगर किसी देश के आसपास इतने दुश्मन हैं तो देश इतना स्ट्रॉन्ग कैसे हो सकता है? इसका सिंपल जवाब है, उस देश के लोगों की वजह से, उस देश की सरकार की नीतियों की वजह से और उस देश के सैनिकों की वजह से। तो चलिए अब जानते हैं इजराइल देश की ऐसी कौन सी बातें हैं जिसके वजह से वो देश आज इतना स्ट्रॉन्ग है। मोसाद, इस नाम से लगभग हर कोई आज के टाइम पे वाकिफ है। ऐसे तो इजराइल में तीन खुफिया एजेंसीज हैं, लेकिन इनमें से मोसाद का नाम दुनिया भर में सबसे ज़्यादा फेमस है। मोसाद का मेन काम विदेशों से खुफिया जानकारी इकट्ठा करना है और साथ ही सीक्रेट ऑपरेशंस को भी अंजाम देना है ताकि इजराइल के राष्ट्रीय हितों की सुरक्षा की जा सके। मोसाद अपने काम में इतना माहिर है कि दुनिया के हर बड़ी से बड़ी एजेंसीज इसके साथ अपने रिश्ते अच्छे बना के रखती है।
उन्नीस सौ इकसठ से लेकर उन्नीस सौ पैंसठ के बीच इसराइल के एक जासूस सीरिया के डिफेंस मिनिस्टर का मुख्य सलाहकार बना रहा, लेकिन बाद में सीरिया को पता चल गया कि वो इसराइल का जासूस है, जिसके बाद उसे जासूसी के आरोप में फांसी की सज़ा दे दी गई। मोसाद उसके देश के लिए किसी भी हद तक जा सकता है, इसका पता आपको एक उदाहरण से लग जाएगा। उन्नीस सौ बहत्तर में मुनिच ओलंपिक में एक घटना हुई थी जिसमें फिलिस्तीनी आतंकवादियों ने इसराइल के ग्यारह खिलाड़ियों को जान से मार दिया था। उस टाइम के इसराइल के मौजूदा प्रधानमंत्री ने सभी खिलाड़ियों के घर वालों से मिले थे और उन्हें वादा किया था कि इनकी मौत का बदला हम जरूर लेंगे। उसके बाद से मोसाद के जासूसों ने अगले सोलह साल तक पूरी दुनिया में घूम घूम के उन सभी लोगों को मारा जिनका हाथ उस हमले के पीछे था। इन्हीं बातों के वजह से इसराइल के दुश्मन इससे बहुत डरते हैं। कोई भी देश आज़ाद होते ही शक्तिशाली नहीं बन जाता। उस देश की लीडरशिप और वहाँ के लोगों की इच्छा शक्ति उन्हें पावरफुल बनाती है। नहीं तो हमने कुछ देशों को आतंकवाद की फैक्ट्री बनते हुए भी देखा है। इसराइल वर्ल्ड का one of the biggest arms and ammunition export country है और इंडिया इसका सबसे बड़ा खरीदार है। चाहे वो Spike anti tank missile system हो या Barak eight medium range surface to air missile system हो, हेरोन यू ए वी हो या फिर पूरी दुनिया में फेमस उजी हो। इसराइल के हर नागरिक को आर्मी की ट्रेनिंग करनी पड़ती है। अगर कोई लड़का है तो उसकी ट्रेनिंग तीन साल की होगी और किसी लड़की की ट्रेनिंग दो साल की होगी। इसी वजह से इनकी नब्बे लाख की जनसंख्या में पैंतीस लाख कॉम्बैट रेडी पीपल है, यानी जंग जैसे हालात में इनके देश के आधे लोग जंग लड़ सकते हैं। क्योंकि इनकी इतनी बड़ी जनसंख्या आर्मी की ट्रेनिंग कर चुकी है, इस वजह से दुनिया में ये तीसरी सबसे सेफेस्ट कंट्री है, यानी दुनिया का तीसरा सबसे ज़्यादा सुरक्षित देश। इसराइल मिडिल ईस्ट का लौता एक ऐसा देश है जिसके पास तेल के कुएं नहीं है, फिर भी वो बहुत ज़्यादा अमीर है। इसका कारण है वहाँ की कंपनीज। इसराइल दुनिया का एक लौता ऐसा देश है जिसके लगभग अट्ठानवे परसेंट लोगों के पास रोजगार है। लेकिन जैसा कि हमने पहले भी बात की, कोई भी देश किसी चीज़ में शुरू से बहुत अच्छा नहीं होता,
उसे अच्छा बनाने में वहाँ की सरकार और वहाँ के लोगों का हाथ होता है। इसराइल की गवर्नमेंट ने सन उन्नीस सौ पैंसठ में इसराइल इनोवेशन अथॉरिटी बनाई, जिसका मेन काम था इसराइल के अंदर रिसर्च एंड डेवलपमेंट को बढ़ावा देना। और इसी फैसले की वजह से आज इसराइल मिडिल ईस्ट का सिलिकॉन वैली कहलाता है।
माइक्रोसॉफ्ट जो एक अमेरिकी कंपनी है, उसका सबसे फेमस प्रोडक्ट जिसको विंडोज कहते हैं वो भी इसराइल में बना। दुनिया का पहला एंटीवायरस भी इसराइल में बनाया गया था। आज के समय में पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा बायोटेक स्टार्टअप्स इसराइल में है। आज के समय में पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा नए डिफेंस रिलेटेड टेक्नोलॉजी अमेरिका लाता है। वो उसकी जी डी पी का टोटल छह सौ तेरह बिलियन डॉलर खर्च करता है रिसर्च एंड डेवलपमेंट में। भारत अपनी पूरी जी डी पी का दो सौ ग्यारह बिलियन डॉलर खर्च करता है और इसराइल उसकी पूरी जी डी पी का टोटल चार परसेंट रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खर्च करता है, जो कि पूरी दुनिया में परसेंट के हिसाब से सबसे ज़्यादा है। जैसा कि हम सबको पता है, इसराइल एक छोटा देश है और उसकी जनसंख्या भी बहुत कम है, लेकिन ये चीज़ इनको और ज़्यादा ताकतवर बनाती है। आइए जानते हैं कैसे। क्योंकि इसराइल की जनसंख्या हमेशा छोटी रही है और इनके सेना में भी कम लोग रहे हैं, तो ये अपने ज़्यादा सैनिकों की मौत को स्वीकार नहीं कर सकते हैं। इस वजह से इन्होंने ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी टेक्नोलॉजी बनाने की कोशिश की और अपने सैनिकों को देने की कोशिश की। क्योंकि इनके सेना में कम लोग हैं तो ये अपने सारे सैनिकों को बहुत ही आसानी से एडवांस टेक्नोलॉजी से लैस कर देते हैं। और आपको एक और रोचक तथ्य बताते हैं, पूरी दुनिया के टैंक्स में जो इंजन होता है वो पीछे की साइड लगाया जाता है, क्योंकि जब भी युद्ध जैसे हालात होते हैं तब टैंक का अगला हिस्सा सबसे ज़्यादा प्रभावित होता है। लेकिन इसराइल अपने सैनिकों की जान बचाने के लिए इंजन को आगे की साइड लगाता है, ताकि अगर टैंक चलना बंद भी हो जाए तो उनके सैनिकों की जान बच जाए। किसी भी देश की सेना के अंदर आत्मविश्वास होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, भले उस देश के पास अच्छे हथियार हो ना हो। जैसे भारत जब से आज़ाद हुआ है तब से कई लड़ाइयाँ लड़ चुका है अपने सिपाहियों के वजह से और सिपाहियों के आत्मविश्वास की वजह से कारगिल जैसे युद्ध में खड़े पहाड़ों को भी जीता है और साथ ही सियाचिन जैसे हाईएस्ट बैटलफील्ड ग्राउंड पे भी अपना परचम लहराया है। और इसी तरीके से जब से इसराइल आज़ाद हुआ है तब से वो कई देशों के साथ जंग लड़ चुका है, भले एक बार में एक देश से लड़ना हो या एक बार में चार देशों से लड़ना हो, उसने हर बार जंग लड़ी है और उनसे जीता भी है। अगर आर्मी में मोटिवेशन की कमी हो तो कुछ देश के सैनिक नब्बे हजार से भी ज्यादा होने के बाद भी हथियार गिरा के सरेंडर करने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बना सकते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो के लिए सिर्फ इतना ही। आप कमेंट करके जरूर बताएं आपको वीडियो कैसा लगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।